लो एवरीवान वेल्कम बैक तुदे मैथमेटिक वर्ड स्ट्वेंट्स आज हम क्लास एट का चैप्टर एट उसका ब्रेंटीजर करने वाला हो डेफिनेटली तुम लोग ऐसे मंद्र बहुत दिन से मैं देख रहा हो कि तुम लोग बोलते हो सर अब ब्रेंटीजर नहीं करते दो पीर मैं बॉल रहा हो अगर तुम्हें चाहिए तो एक बर मेरा जो पॉल है वहां पे जाके वोटिंग करो फिर वह ज्यादा हो गया तो डफिनेटली में चैप्टर श्क्रिक्स कराऊंगा ऐसको यह क्मप्लीट होने के बाद इसका कंप्लीट होने के बाद उके तो चलो तो आज का सेसिन स्टार्ट करते हैं, let's get started और उसको क्रॉप करके वाटसब पर सेन किजिए, Class 6-12, IAT, JEE, Main and Advanced, NEED, CBSC and Allstate Board अब देर किस बात की, 8400-400 पर आपनी डाउट को आउट किजिए, link in the description below यहां पर फर्स्ट कोईशन जो है, the value of P for which this is divisible by this तो हमें long division method में इसको solve करना है, कैसे करोगे, कुछ नहीं बस जो number है, इसको divide करना है इससे न, तो यहां पर क्या लिखोगे, x square plus 3x plus P, divide x minus 2, तो यहां पर देखी सकते हो, x से जाएगा, तो x square minus 2x, अब sign change होगा, तो यह cancel, तो 5x plus P, ओके, अब इक 5x, तो 5 है coefficient, तो 5 से जाएगा, तो यहां पर x है, तो plus 5, तो 5x plus, minus 10 आएगा, अच्छली, plus minus, plus, plus minus, minus, 10, तो sign change होगा, तो यह cancel होगा, तो P plus 10, अब एक चीज़ बताओ, अगर यह जो polynomial है, यह divisible by अगर यह हुआ, मतलब यहां पर remainder 0 होना चाहिए था, लेकिन तुम्हारा क्या आया है, वो है P plus 10, तो definitely P plus 10 का जो value आएगा, वो 0 होना चाहिए, remainder 0, तो P का value कितना आएगा, minus 10, तो minus 10 is the answer, that means option 2, next, cosine obtained, when this is divisible by x plus 7, तो हमें cosine को find out करना है, जब यह वाला number, यह वाला polynomial x plus 7 से divide होगा, चलो, करते हैं, तो यहां पर कर देते हैं, number क्या है, x square plus 7x minus 4, तो यहां पर x plus 7 से हमें divide करना है, और cosine को find out करना है, तो definitely x से multiply होगा, तो x square 7x, तो अभी sign change होगा, मतलब देखो, यह भी cancel होगा, यह भी cancel, तो minus 4 रहेगा, और तो नहीं जाएगा, ठीक है, क्योंकि यह linear है और यह constant है, तो यह से कम है यह, तो और नहीं जाएगा, तो definitely quotient is x, तो अभी option में देखो, फास्ट वाला, तो option 1 is the answer, ओके, next है question number c, यहाँ पर बोला गया है कि polynomial which when divided by this gives a quotient x-2 and remainder 3, अब एक बास बताओ, सोचो 5 से divide करें हो 11 को, तो 5, 2, 10, तो 1 remainder है, तो इसको कैसे लिख सकते हो, यह जो बीच में है 11, यह क्या है, dividend, dividend equals to what, divisor into quotient plus remainder, देखो 5, 2, 10, plus 1, 11, 11, तो कैसे लिखते हो, मतलब लिखना चाहिए, कि dividend equals to divisor into quotient, मैं Q लिख करके लिखता हू, quotient for Q, Q for quotient, ओके, plus remainder, ठीक है, अगर भूल जाओगे यह बाला formula, तो इससे याद कर लो, ओके, अब क्या करना है, हमें इसी का value find out करना है, तो equal diviser क्या है, बोलागा है, divided by this, इससे divide कर रहे हो, मतलब यह divisor है, तो minus x square plus x minus 1, into quotient, quotient का value क्या है, x minus 2, ओके, तो x minus 2, plus remainder कितना है, 3 है, so plus 3, अब इसका calculation करो, जो आएगा वो ही answer होगा, तो x से multiply होगा, तो minus x cube, फिर, plus x square, और minus x, then minus 2x square, minus, अच्छा, minus minus plus होगा यह, फिर, minus plus minus 2x, फिर, minus minus plus 2 plus 3, अब देखो, minus x cube, और इन दोनों को अगर एक साथ लिखोगे, calculation करोगे तो like time है, 3x square, minus x, minus 2x, that means, minus 3x, फिर, 5, अब देखो, कौन सा option है, यहाँ पर, इन दोनों में कोई होगा, option number 2, okay, minus x square, minus x square, plus 3x, plus 3x, minus, 3x square, फिर, minus 3x, minus 3x, plus 5, plus 5, okay, तो option number 3, चलो, अब यह और दो ही question है, 1a का, capital A, अब देखो, यहाँ पर जो question number D है, वो है, what should be added to the polynomial, this, so that x minus 3 is a factor of the resulting polynomial, अब मैंने कहा ना, कि, अभी अभी मैंने क्या कहाता है, कि dividend equals to divisor into cosine plus remainder, अगर यह याद नहीं रहे, मैं फिर से कह रहा हूँ, कि 5 से कोई भी एक number को ऐसा divide करो, जो remainder देता है, तो 5, 2 is a 10, 1 is the remainder, तो 11 कैसे मिलेगा, 5 into 2, इन दोनों को multiply, फिर last one, अब बोला गया है कि, यहाँ पे और कितना add करे, ताकि यह वाला जो number है, resulting number, वो exactly divisible है, मतलब, यह वाला जो x minus 3 is a factor, factor मतलब remainder part 0 होना चाहिए था, क्योंकि 11 जो 5 का नहीं है, factor, मतलब 11 का factor 5 नहीं है, क्योंकि remainder दे रहे, लेकिन अगर 10 चूज करे तो 5, 2 is a 10, देखो remainder नहीं है, मतलब 10 जो है, मतलब 5 जो है, 10 का एक factor है, got it, तो remainder नहीं होना चाहिए था, तो यहाँ पर 1 है, तो इसको अगर हटा दे remainder को, तो ही नहीं होगा, अब बताओ, यह number कैसे हटाओगे, इस number के साथ कितना add करोगे, तो यह हट जाएगा, minus 1 को add करो, तो क्या होगा, plus 1, minus 1, 0 हो जाएगा, तो यहाँ पर अगर तुम minus 1 को add करोगे, तो 10 आ जाएगा, है ना, तो वैसे ही करना है, यहाँ पर भी, तो मेरा जो, यहाँ पर देखो, what should be added to the polynomial, this, तो यह हमारा क्या है, dividend है, तो dividend के जगा पे यह number को लिखो, इस number को, x square minus 5x plus 4, अब diviser क्या है, x minus 3, अभी हम लोगों के पास cosine क्या है, पता नहीं है, तो चलो करो long division method में, x minus 3, x square 5x plus 4, तो x से करोगे तो, क्यों, क्यों x है, क्योंकि fast term जो है x square, इसका fast term से divide करना होता है, तो x रहेगा, तो x से multiply होगा, तो x square minus 3x, x into x, x square minus 3 into x, 3x, ओके, अब यह plus, सोरी, यह minus होगा, और यह plus, तो यह cancel हो जाएगा, plus 3 minus 5 मतलब, minus 2x plus 4, अब फिर से जाएगा, देखो, यहाँ पर minus 2x है, divided by x, तो क्या मिलेगा तुम्हें, यहाँ पर तुम्हें मिलेगा, x, x cancel होगा, तो minus 2 से करो, minus 2x minus minus plus 32006, ओके, तो अभी sign change होने वाला है, यह plus होगा, तो यह minus होगा, तो यह तो cancel होगा, यहाँ पर minus 2 आएगा, तो यहाँ पर remainder है ना, तो हम लोग यहाँ पर क्या लिखने वाले है, this into cosine, cosine क्या है, x minus 2, ओके, और यहाँ पर minus 2, प्लास of minus 2, है ना, तो यह remainder को हमें हटाना है, तो remainder हटाना है, मतलब remainder अगर यहाँ पर नहीं रहेगा, तो क्या होगा, this is the factor of this, अब कैसे हटा होगे इसको, minus 2 के साथ कितना add करोगे, तो यह हट जाएगा, प्लास 2, तो यहाँ पर अगर मैं प्लास 2 करूँ, इस साइड में, तो इस साइड में भी, अच्छा चलो, और एक स्टेप कर देता हूँ, तो ultimate क्या होगा, अम लोग का, x square minus 5x plus 4, और यहाँ पर x minus 3, into x minus 2, plus or minus 2, अब मैंने कहा ना, कि इस साइड में, इसको हटाना है, और नहीं तो इस साइड में लाओ, तो भी चलेगा, चलो, इसको हटाते है, तो plus 2, तो इस साइड में भी plus 2 करना पड़ेगा, तो अभी यह है, हम लोग का, तो यह cancel होके 0 हो जाएगा, तो अभी यह रहे गया, तो मतलब, remainder 0 हो गया, मतलब, this is the, मतलब, x minus 3 is the factor of this whole polynomial, resulting polynomial क्या होगा, फिर, x square minus 5x, this add करके तो 6 आएगा, यहाँ पर बोल गया है कि कितना add करना है, what should be added, तो 2 मैंने add किया न, black में देखो, जो मैंने लिखा है, different color, 2 add किया है, तो option number 2, अच्छा, उसी तरह अभी same method, यहाँ पर भी follow करना है, question number e में, तो देखो, यहाँ पर क्या है, what should be subtracted, यहाँ पर क्या था, added और यहाँ पर subtracted, चलो, कोई बात नहीं, process same होगा, तो polynomial this, तो यह है हम लोगों का, मतलब इसको divide कर रहा है, मतलब क्या जा रहा है, तो यह है dividend, तो इस जगा पर क्या लिखोगे, x square minus 16x plus 30, यह है हम लोगों का dividend, अब इसको किस से divide कर रहे हो, x minus 15 से, तो divisor है, x minus 15, इंटू, अभी quotient find out करो, x minus 15, x square 16x plus 30, अब देखो, यहाँ पर x square है, और यहाँ पर first term x है, तो divide करने के बाद x मिलता है, तो x से multiply करना है, तो x, x, x square minus plus minus 15x, ओके, अब sign change होगा, तो यह plus, sorry, यह plus है already, मतलब यह minus होगा, और यह plus होगा, तो यह cancel होगा, तो यहाँ पर क्या हैगा, minus x plus 30, अब देखो, यहाँ पर क्या है, minus x है, और यहाँ पर भी x है, तो cancel करको तो minus 1, तो यहाँ पर minus 1 आएगा, ओके, तो minus x minus minus plus 15, sign change होगा, cancel, that is 15, अभी यह remainder नहीं रहेगा, तो ही हो सकता है, तो यहाँ पर देखो, q का value है, q का value है, x minus 1, तो यहाँ पर लिखो, x minus 1, plus 15, अब subtract करना है, तो minus 15 को हटा दो, तो अभी subtract होगा, तो यहाँ पर अगर मैं minus 15 लिखू, तो i हसाइड में हना हो सब्सक्राइब, तो म kier में पर दो का José ने क्या हो जाएगा, यह वाला पाट 0 हो जाएगा, यह वाला पाट 04 म मशेंट और प्लस– 15 –0 हो जाएगा, तो मतलब यह रहेगा तो यह क्या हो जाएगा? फ्यक्तर हो जाएगा, तो कितना minus करना 15-15 कहा है आप से यह वाला तो आप से थी ओके लिए उतना ही मेरे नेक्स्ट जो पार्ट होगा वहाँ पर में कुशन नमबर वान एक में यहां पर हुआ है स्रिप बी का पार्ट वहाँ पर होने वाला है मतलब ब्रेंटीजर का कुश्चन नमबर वान में में नच्डान चैंल नशाल है हो अगर मीरा पढता न इसांधिन में उसके प्लीसित में मुल जाएगा कोई भी वी का वहां पर यां जाओ बाई बाई बाई